नमस्कार, मैं एनटीआर आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल NTR Maths पे स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप लोग? सब कुछ ठीक ठाक चल रहा होगा आप लोगों के लाइफ में। लेकिन चलिए, हमारा जो काम है, हमारा काम है पढ़ना, आपका काम है पढ़ना। लॉकडाउन तो हो ही चुका है, कम्प्लीटली लॉकडाउन हो चुका है। बहुत बेकार स्थिति यार, क्या करें, घर में बैठे बैठे बोर हो गए। लेकिन क्या करें, आपको भी घर में रहना है, मुझे भी घर में रहना है। सेफ रहिएगा तब तो आगे के टाइम में हम लोग का फ्यूचर बनेगा। चलिए देखिए, इसी के साथ हम लोग जो है आज का जो सेशन है इसमें मैं बताया था आपको कि Unit Digit और शून्यकों की संख्या से जो होता है आपका नंबर ऑफ जीरो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन करेंगे, जो कि आपका SSC प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछ चुका है, तो उस पर हम लोग फोकस करते हैं। चलिए, तो इधर के बाद बंद कीजिए, पढ़ाई पर फोकस कीजिए, जो होना तो होगा ही होगा। देखिए पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है क्या कि एक सौ अठहत्तर गुना पाँच सौ तिरानवे और जोड़ एक सौ संतावन, ये आपका पूछा गया है मल्टीटास्किंग एग्जाम में 2017 में फर्स्ट सेशन में है। पूछा क्या इसका Unit Digit बताइए। Unit Digit निकालने के लिए आपको मैं बता रखा था, इसका वीडियो देख लीजिएगा जिनको नहीं आता है। इन दोनों का गुना कर लीजिए, यानी कि जो भी इसका यूनिट प्लेस है बस हमें उसी से मतलब है, बाकी बात को छोड़ दीजिए। तो आठ थ्री चौबीस, चौबीस में फिर से आपका Unit Digit फोर, फोर को सेवन के साथ क्या करना है, ऐड करना है इलेवन, इलेवन में क्या आ गया Unit Digit वन, इसका आंसर चला जाएगा A number option, unit digit का होगा वन। ठीक है, बड़ी आसान सा क्वेश्चन है, बस इसका कॉन्सेप्ट आप समझ लीजिए। जिनको नहीं पता वो जाके डिस्क्रिप्शन में देखिएगा, Unit Digit का उसमें दे रखा होगा लिंक, उसको आप देख लीजिएगा, और नंबर ऑफ जीरोज का भी दे रखा होगा इसमें लिंक, उसके भी आप देख के समझ लीजिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सात सौ उनतीस गुने पाँच सौ बासठ प्लस में एक सौ पचपन, ये आपका क्वेश्चन है। इसमें कौन सा Unit Digit है, नौ, यहाँ पे आपका दो, दोनों के बीच में गुना है, प्लस में आपका यहाँ पे कौन सा Unit Digit पाँच, इन दोनों का गुना कीजिएगा अठारह आएगा, अठारह में फिर से आठ ले लीजिए, आठ को पाँच के साथ जोड़ दीजिएगा आएगा तेरह, तेरह में आ गया आपका तीन, तीन होगा इसका answer, option number A. Next question जल्दी जल्दी कर लीजिए, बहुत ही ईजी चैप्टर होता है, आसान से हो जाएगा आपका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोला कि निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण वर्ग का इकाई नहीं हो सकता, यानी किसी नंबर का आप स्क्वायर करते हो तो उसका Unit Digit कभी नहीं आता, तो आपको पता होना चाहिए दो, तीन, सात और आठ, ये चार अंक ऐसे होते हैं जो किसी नंबर का स्क्वायर कर लीजिए उसके इकाई स्थान पर कभी नहीं आएंगे। दो, तीन, सात, आठ। आपका ऑप्शन दे रखा है चार, चार आता है, छः, छः भी आता है, आठ नहीं आता, नौ। हमसे पूछा है कि कौन सा नहीं आता है, तो आठ आपका कभी नहीं आएगा। ये आपका देखिएगा तो चार के स्क्वायर में भी आ जाएगा आपका, छः के स्क्वायर में भी आ जाएगा छत्तीस। ये देखिएगा आप इसका दो के स्क्वायर में भी आपका चार आ जाता है, आठ के स्क्वायर में भी चौंसठ, इसमें भी आपका चार आ गया। नौ वाला केस तो आपको पता ही होगा, तीन तीन नौ हो जाता है, सात का स्क्वायर उनचास, इसमें भी नौ आता है आपका, जबकि ये किसी के स्क्वायर में नहीं आएगा आपका। ठीक है, इतना बात याद रखिएगा, दो तीन सात आठ ये कभी नहीं आता। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> बोला क्या है कि four nine two three seven multiply with three nine nine five multiply, और क्या कितना गुना करवाएगा यार, रुक जा, नौ तक जाके रुक गया। बोला कि इसका गुणनफल में इकाई अंक बताइए, बताइए आप ही बता दीजिए, हम क्या बताएं। इसका कितना होगा सात, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे देखिए फिर से आठ, ये आपका तीन और ये आपका नौ। जैसे ही पाँच के साथ कोई भी अगर सम संख्या आता है उसका इकाई अंक क्या होगा जीरो। आठ पचास चालीस आ जाएगा, चालीस में होता है जीरो, जीरो के साथ सब जीरो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जाएगा जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोला क्या है कि यदि एक सौ उनसठ को पहले तीन सौ सड़सठ से गुना कीजिए और उसके बाद चार सौ बेरासी से गुना कर दीजिए, कर दीजिए भाई, गुना ही तो करना है, किसी के साथ किसी का कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और इकाई अंक बता दीजिए, तो नौ में सात से कीजिएगा कितना आएगा सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में तीन आ गया, तीन को जब दो से करेंगे इसका इकाई अंक क्या है दो, ये आपका आएगा सिक्स, इसका इकाई अंक कितना होगा सिक्स, सिक्स इसका सी नंबर ऑप्शन सही है, निकल जाइए मार के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा है कि एक हज़ार एक का पावर दे रखा है दो हज़ार आठ और प्लस में एक हज़ार दो, इसका इकाई अंक पूछ दिया है। आपको जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अगर एक यूनिट प्लेस वन हो और वन पे कितना भी पावर दे दे, कितना भी पावर दे दे, पावर एन हो, उसका यूनिट प्लेस टस से मस्तक नहीं होगा। और इसका क्या है दो, तो प्लस में दो, एक और दो मिल के तीन, तीन हो किसका बी नंबर ऑप्शन जाएगा। और CGL में पूछा गया क्वेश्चन है और CHSL में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, देखते रहिएगा। दूसरा देखिए, एक सौ चौरानवे का पावर दे रखा है एक सौ दो प्लस टू नाइन्टी फोर और इसका पावर दे रखा है एक सौ तीन। बोला है कि Unit Digit बताइए, इकाई अंक इसका क्या होगा सो बता दीजिए आप, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपको मैं बता दूं, जब किसी संख्या के बेस पावर में चार से अधिक हो और उसका हमें निकालना हो तो क्या करते हैं कि बेस पावर में हम लोग चार से डिवाइड लगाते हैं, यानी एक सौ दो में अगर चार से डिवाइड लगाओगे कितना आएगा इसका रिमाइंडर, रिमाइंडर बचेगा दो। इस वाले में एक सौ तीन में चार से डिवाइड लगाओगे रिमाइंडर बचेगा आपका तीन, यानी कि इसका इकाई क्या होगा चार। चार का सिर्फ रिमाइंडर ले लो, ज़्यादा सब बड़ा होता है संख्या जब पावर में चार से बड़ी हो जाती है तो हम लोग क्या करते हैं सिर्फ उसमें चार से डिवाइड लगाते हैं और रिमाइंडर को काउंट डाउन करते हैं, ठीक है। रिमाइंडर को अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो उस केस में हम लोग वहाँ पे पावर लेते हैं चार, लेकिन यहाँ पर जीरो नहीं आया दो आ रहा है तो दो ले लेंगे, बीच में प्लस का साइन है प्लस ले लीजिए चार, और इसके पावर में क्या होगा तीन, चार का स्क्वायर सोलह, चार का क्यूब चौंसठ, यहाँ का ले लीजिए फिर से छः और यहाँ का चार, ये दोनों मिलके जोड़ना है दस, दस में क्या आ गया इकाई अंक जीरो, इसका इकाई अंक क्या होगा जीरो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोला क्या है कि two four six seven, two four six seven के पावर में दे रखा है वन फिफ्टी थ्री और मल्टीप्लाई करना है इसको थ्री फोर वन और पावर में दे रखा है आपका सेवेंटी टू। पूछा है कि इकाई अंक बताइए, बताइए इसका इकाई अंक। आपको क्या लेना है, वन फिफ्टी थ्री है, इसमें फोर से डिवाइड लगाइएगा, रिमाइंडर कितना आएगा आपका वन आएगा। सिर्फ लास्ट के टू डिजिट में लगाइए डिवाइड, क्योंकि चार से डिविजिबिलिटी रूल ये कहता है कि किसी संख्या के अगर अंतिम अंक दो से, अंतिम दो अंक अगर चार से कट जाते हैं तो पूरी पूरी संख्या क्या होती है, चार से डिविजिबल है, अदरवाइज नहीं। काटने का कोशिश कीजिएगा, तेरह चौका बावन, एक बचेगा, रिमाइंडर इसका एक। यहाँ पर सेवेंटी टू है, सेवेंटी टू आपका चार से लगाइएगा, रिमाइंडर आपका जीरो आ जाएगा। जैसे ही जीरो आएगा तो हम लोग इसका बेस पावर क्या लेंगे, आपका ले लेंगे चार, अठारह सौ बहत्तर होता है, चार ले लेंगे। ऐसे भी देखिए जब इसका यूनिट प्लेस अगर वन हो तो पावर में कुछ भी रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे देखिए आपका सेवन, सेवन के पावर में वन चला जाएगा और गुना एक के पावर में आप चाहो तो चार कर लो, कोई दिक्कत नहीं। तो सात गुने इसका पावर तो एक ही रहेगा, यानी ले दे के क्या बचेगा, ओनली फॉर सेवन बचेगा। तो इसका आंसर जाएगा सी नंबर ऑप्शन सेवन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोला क्या है कि बाईस के पावर तेईस, बाईस के पावर में तेईस है और पूछा क्या है इसका इकाई अंक। तो सबसे पहले देखिए कि तेईस आपका चार से ज़्यादा है, इसमें डिवाइड लगाइए, रिमाइंडर क्या बचेगा, रिमाइंडर बचेगा आपका तीन। इसका इकाई अंक क्या है दो, दो के पावर में तीन चिपका लो, इसका वैल्यू होता है आपका आठ, यानी कि आठ इसका यूनिट प्लेस पे आना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी। कितना सारा में पूछा हुआ, CPO लगातार तीन बार पूछ रखा है इसको, आठ तीन चार में। इतना सा दे रखा था आपका इकाई अंक से रिलेटेड क्वेश्चन, जल्दी जल्दी हो गया कंप्लीट। अब कुछ क्वेश्चन जो है आपका शून्यकों की संख्या से रिलेटेड होगा, हम लोग उसे भी देख लेते हैं। शून्यकों की संख्या से रिलेटेड कौन कौन सा क्वेश्चन है उसे कंप्लीट कीजिएगा। ठीक है, देखिए क्या कहा है कि एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा चार और इस तरह से बोला क्या है नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन और हंड्रेड तक गया है, और बोला है कि को परस्पर गुना करके, आपस में गुना करके गुणनफल के दाईं ओर अंत पर, यानी कि इकाई अंक के अंत पर शून्यकों की संख्या बताइए, बताइए कितना होगा। आपको इसके लिए मैंने रूल बताया था एक कि क्या होता है कि जब कंटिन्यूअस कोई सीरीज हो तो इसको हम बोल सकते हैं कि हंड्रेड का फैक्टोरियल है ये, और जब कोई हंड्रेड का फैक्टोरियल वाला केस आता है और हमें शून्यकों की संख्या चाहिए तो शून्यकों की संख्या के लिए हमें दो और फिर पाँच की आवश्यकता होती है। तो पाँच जो है पाँच पाँच की गैपिंग पे आता है आपका, पाँचवा अंक आता है, जबकि दो जो है हर एक एक के गैपिंग पे आ जाता है। ठीक है, तो हम लोग ज़्यादा गैपिंग पे आएगा पाँच, तो पाँच से हम लोग इसमें डिवाइड लगा लेंगे, तो पाँच से डिवाइड लगेगा यहाँ पर।
बीस पच्चीस सौ जाएगा, फिर से पाँच से लगाइए, ये आपका चार पच्चीस बीस जाएगा। अब ये पाँच छोटा है तो हम लोग यहीं पे स्टॉप हो जाएंगे और लास्ट की इन दोनों को जोड़ देंगे, ये आपका बीस प्लस चार चौबीस, यानी लास्ट में कितना शून्यकों की संख्या आ जाएगी, चौबीस। लिख लीजिएगा कि शून्यकों की संख्या हम लोग निकालना है इसमें, तो शून्यकों की संख्या हो जाएगी आपकी चौबीस। इस बात को आप याद भी कर सकते हो कि एक सौ तक शून्यकों की जो संख्या होती है गुणा करने में वो आपका चौबीस होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर जिनको शून्यकों की संख्या समझ नहीं आ रही होगी तो शून्यकों की संख्या का भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन दे रखा है, आप जाके पहले उसे देख लीजिए, समझ लीजिएगा अच्छे से इसका कॉन्सेप्ट क्या है, उसके बाद आप लोग यहाँ पर कंटिन्यू कीजिएगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ऐसा क्वेश्चन मैंने करवा भी रखा है तो आपको ये रिपीट ही लगेगा वहाँ पे। देखिए दूसरा क्वेश्चन में क्या बोला है कि संख्याओं दो चार सिक्स इस तरह से दे रखा है, eight dot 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 one ninety six one ninety eight and two hundred इतना दे रखा है, को परस्पर गुणा करने पर बताइए कि गुणनफल में दाईं ओर से अंत में शून्यकों की संख्या कितनी होगी, इसके बारे में बताना है आपको। सबको अगर गुणा कीजिएगा, देखिएगा इस चीज़ को अगर लिखोगे आप तो दो गुना एक लिख सकते हो, गुना में इसको दो गुना दो, इस वाले पार्ट को दो गुना तीन, और ऐसे ही कंटिन्यू जाएगा आपका यहाँ पे दो गुना नाइन्टी एट, दो गुना नाइन्टी नाइन और दो गुना सौ। ये सौ बार आएगा तो आप यहाँ पर लिख सकते हो दो के पावर में सौ, ब्रैकेट अंदर एक गुना दो गुना तीन गुना चार, और इस तरह से यहाँ पे नाइन्टी एट गुना नाइन्टी नाइन गुना हंड्रेड। अब इस बात को समझिए कि अगर दो के पावर सौ दे रखा है ये चीज़, और ये फिर से क्या हो गया कंटिन्यूअस, तो हंड्रेड का फैक्टोरियल हो जाएगा। फिर अभी भी मैंने बताया कि हंड्रेड का फैक्टोरियल में शून्यकों की संख्या कितनी होती है, आपकी होती है चौबीस, ठीक है। तो इसके लिए तो चौबीस हो जाएगी, पूरा पूरी कितना होगा चौबीस, यानी चौबीस ये बताता है कि इसमें पाँच जो होगा आपका चौबीस बार होगा, जबकि दो बहुत बार होते हैं, दो सौ बार तो यहीं पर दिख रहा है आपको। तो जो मिनिमम टाइम होता है हम लोग उसी को लेते हैं, इसका भी आंसर क्या जाएगा चौबीस, ऑप्शन नंबर सी। तो ये थे हमारे आज इकाई अंक और शून्यकों की संख्या से रिलेटेड क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर एसएससी के एग्जाम में पूछे गए हैं। आशा करता हूँ मैं आपको समझा पाया हूँ। अगर नहीं समझ पाए हो तो इसका पहले बेसिक चीज़ समझ लीजिए, जो कि डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे रखा है, इकाई अंक से रिलेटेड और शून्यकों की संख्या से रिलेटेड जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया उसे पहले समझ लीजिए, उसके बाद इसका कंटिन्यू कीजिएगा। बहुत ही आसान होता है, अगर आप समझ पाओ तो ओरली कर लोगे, बनाने की कोई ज़रूरत ही नहीं, ठीक है। अब हम लोग जो आगे का जो इसमें बचा है क्वेश्चन नंबर सिस्टम का, उसे मैं बोलूँगा कि मिसलेनियस क्वेश्चन कुछ टाइप का बचा हुआ है, जिसमें मिक्सअप होगा, परसेंटेज एवरेज वगैरह सब मिक्सअप करके दे रखा होगा, तो उसे हम लोग करेंगे। बड़ी मज़ेदार मज़ेदार क्वेश्चन होगा उसमें, तो बने रहे। जय हिंद, बाय।